Press विज्ञप्ति दिनांक 1 अक्टूबर 2015। 2 अक्टूबर गांधी जयंती से देश के सूखाग्रस्त इलाकों की संवेदना यात्रा। कल दिनांक 2 अक्टूबर गांधी जयंती से कर्नाटक के यादगीर से योगेंद्र यादव के नेतृत्व में Jai Kisan Andolan की संवेदना यात्रा प्रारंभ हो रही है। यह यात्रा इस समय देश में पड़ रहे भीषण सूखे की तरफ देश का ध्यान आकर्षित करने के लिए की जा रही है। आधिकारिक आंकड़ों के मुताबिक अब तक पूरे देश में सामान्य से 14 प्रतिशत कम बारिश हुई है। देश के दो जिलों में बारिश का स्तर गंभीर रूप से कम रहा है। इन जिलों में देश की कुल भूभाग के उनचालीस प्रतिशत हिस्सा आता है। पिछले 100 वर्षों में यह तीसरी बार हो रहा है कि जब लगातार दो साल सूखा पड़ रहा है, जो खेती और किसानों के लिए काल साबित हो रहा है। मौसम विभाग के पूर्वानुमानों को मानो तो यह स्थिति अप्रैल 2016 तक जारी रहने की आशंका है। इसका मतलब है कि सूखे की यह स्थिति मौजूदा खरीफ की फसल के साथ रबी के आने वाली फसल पर भी असर डालेगी। सूखे के रूप में देश एक राष्ट्रीय आपदा की तरफ बढ़ रहा है और दुर्भाग्यवश देश इससे अभिज्ञ है। हजारों किसानों की जान जा चुकी है, पर देश की सरकारें, केंद्र व राज्य, खानापूर्ति में लगी है। मीडिया और शहरी सामान्य जन के मानस में भी यह मुद्दा प्राथमिकता में ना होकर एक सामान्य समस्या के रूप में है। इस मुद्दे पर हमारी अनभिज्ञता का आलम यह है कि संकट का एक केंद्र उत्तर प्रदेश है, जिसके बारे में कोई चर्चा ही नहीं है। हम व्यवस्था से समझौतावादी और संवेदनहीन समाज की तरफ तेजी से बढ़ रहे हैं। 2 अक्टूबर से प्रारंभ यह संवेदना यात्रा उत्तरी कर्नाटक से शुरू होकर तेलंगाना, मराठवाड़ा, बुंदेलखंड और उत्तर प्रदेश के सूखाग्रस्त इलाकों से होते हुए 15 अक्टूबर को दक्षिण हरियाणा में खत्म होगी। यह यात्रा एक पखवाड़े में सात राज्यों के 25 जिलों से होती हुई लगभग 3500 किलोमीटर की दूरी तय करेगी। इस यात्रा में हम देश के सर्वाधिक सूखाग्रस्त जिलों के कुछ गांवों में जाकर प्रभावित परिवारों से मिलकर उनकी समस्या को समझकर उसे प्रभावी ढंग से राष्ट्रीय पटल पर रखना ही हमारा लक्ष्य होगा। यात्रा के दौरान हम सूखे से निपटने के लिए वैकल्पिक प्रयोगों को समझने की कोशिश भी करेंगे। Jai Kisan Andolan इस यात्रा के माध्यम से देश के किसानों व कृषि की स्थिति का सही चित्र देश के सम्मुख रखना चाहता है। हमारे समाज की सो रही संवेदनाओं को कुरेद कर उन्हें पुनः जीवित करना तथा इस समस्या का समाधान ढूंढना ही संवेदना यात्रा का प्रमुख उद्देश्य है। Yogendra Yadav और Jai Kisan Andolan के साथियों के अलावा इस यात्रा में समाज के अनेक विधाओं के बुद्धिजीवी व प्रमुख व्यक्ति सहयात्री होंगे।
ताकि हम किसानों के दर्द को समाज के हर अंग में अनेक पहलू से पहुँचा सके और गहन विमर्श का विषय बना सके। Jai Kisan Andolan सूखे को अकाल नहीं बनने देगा। इस आपदा में किसान अकेला न पड़ जाए, इसलिए देश की संवेदनाओं को खुद में आत्मसात किए यह संवेदना यात्रा एक बेहतर भविष्य व खुशहाल राष्ट्र के निर्माण के लिए कल से अपनी यात्रा प्रारंभ करेगा। जय किसान, जय हिंद, Swaraj Abhiyan मीडिया।